नमस्कार विद्यार्थियों, मैं कमलेश गुप्ता आपका स्वागत करती हूँ। बच्चों, हम कक्षा 11 की हिंदी पढ़ रहे हैं। हमारी पाठ्य पुस्तक का नाम है अंतराल भाग एक। उसके हम अध्याय तीन का अध्ययन कर रहे हैं और हमारे लेखक हैं विष्णु प्रभाकर जी। विष्णु प्रभाकर जी ने शरत चंद्र जी के बारे में लिखा है और उन्होंने उनका जीवन वृतांत एक निबंध के रूप में लिखा है और नाम दिया है उसको आवारा मसीहा। बच्चों, हम विष्णु प्रभाकर जी के द्वारा लिखा हुआ शरत चंद्र जी का जीवन पढ़ रहे हैं कि किस तरह उनका बचपन निकला और किस तरह वो किशोर अवस्था की तरफ चले, जीवन में उन्होंने क्या-क्या तो शरारतें की, क्या-क्या संघर्ष किया, कहाँ-कहाँ वो रहे, किस तरह की उनकी प्रवृत्ति थी और किस तरीके की उनकी प्रकृति थी और उनका पढ़ने का मतलब जो पढ़ाई करते थे वो उसमें वो किस तरीके के थे, उनमें योग्यताएं थी या नहीं थी, या शरारतें वो किस तरीके की करते थे, ये सब चीज़ हम विष्णु प्रभाकर द्वारा लिखा हुआ शरत चंद्र जी का आवारा मसीहा नामक ये जीवन वृतांत एक निबंध के रूप में हम पढ़ रहे हैं। तो देखो बच्चों, अब तक हमने क्या पढ़ा, हमने ये पढ़ा कि किस तरह शरत अपने मामाओं के साथ, जो उसके हम उम्र मामा थे, उनके साथ मिलके शरारतें किया करता था, स्कूल में शरारतें किया करते थे। इसके अलावा गंगा नदी में नहाने जाते थे, लेकिन हर बार वो बच निकलते थे। क्या करते थे, हर बार बच निकलते थे, लेकिन कई बार क्या होता था कि उन्हें दंड भी पाना पड़ता था। तो दंड पाने के लिए वो किसी के सामने गिड़गिड़ाते नहीं थे कि मुझे सज़ा मत दो, बल्कि वीरों की तरह वो सज़ा पाते थे। अपनी माँ से भी कई बार उन्होंने सज़ा पाई है। इसके अलावा वो क्या करते थे, अपने पिताजी के पुस्तकालय या संग्रहालय में रखी हुई पुस्तकों को पढ़ा करते थे। एक बार उन्होंने संसार कोश नाम की, हमने पढ़ लिया कि संसार कोश नाम की पुस्तक पढ़ी, उसमें उन्होंने कई तरीके के मंत्र पढ़े कि गुरुजी से अगर मान लो घर में लेट हो जाए तो घर वालों से अपनी प्राण रक्षा कराने के लिए यानी पिटाई खाने से बचने के लिए कौन से मंत्र का काम, कौन सा मंत्र काम में लिया जाता है। साथ ही उन्होंने एक बार ये पढ़ लिया था उस संसार कोश नामक पुस्तक में, जो कि उनके पिताजी के पुस्तकालय में थी, कि किस प्रकार सांपों को वश में किया जाता है। क्यों? क्योंकि उससे कुछ दिन पहले ही शरत को एक सांप ने काट लिया था। अब शरत को सर्प के ऊपर यानी सांप, सांपों के ऊपर गुस्सा आ रहा था। वो जन्मेजय का यज्ञ, जन्मेजय का जो नाग यज्ञ था महाभारत कालीन, उसकी भांति उसी की तरह वो समस्त सांपों को नष्ट कर देना चाहते थे। तो उन्होंने किस तरह सर्प को यानी सांपों को बस में किया जा सकता है उसका मंत्र भी उन्होंने पढ़ा और एक सांप को बस में करने चल दिए। उसके आगे का हम यहाँ वृतांत आज देखेंगे। तो देखो बच्चों, बड़े उत्साह के साथ उसने बेल की जड़ ढूंढ निकाली। मतलब ये था उस पुस्तक में लिखा हुआ था कि कोई बेल की जड़ लेकर के और एक हाथ लंबी और उसको अगर सांप के फण के पास लगा दे तो सांप निर्जीव हो जाएगा और मर जाएगा। तो शरत ने बड़े उत्साह के साथ बेल की जड़ ढूंढ निकाली। सांपों की कोई कमी नहीं थी बच्चों, पूरा जंगल की तरह एक क्षेत्र था वो जंगल का एरिया था, तो सांपों की कमी नहीं थी, सांप वैसे ही जंगलों में बहुत मिलते हैं। लेकिन उस दिन शायद उन्हें इस मंत्र का पता लग गया था, इसलिए बहुत खोज करने पर भी कोई सांप नहीं दिखाई दिया। मतलब लेखक ये यहाँ कहना चाह रहे हैं कि उस दिन शरद के मंत्र का पता सांपों को चल गया, इसलिए उस दिन उनको कोई सांप नहीं दिखाई दिया, क्योंकि उस दिन सरप क्या है, बे शरत ने क्या किया, बेल की जड़ लेकर के और सांपों को मारने के लिए चला, भाई सांपों को अपने वश में करने के लिए। लेकिन लेखक के अनुसार शायद उन्हें इस मंत्र का पता चल गया, किनको, सांपों को, इसलिए बहुत खोज करने पर भी उन्हें कोई सांप नहीं मिला। वो बच्चों की जो टोली थी, शरद शरद के मामा जितने भी थे और बाकी बच्चों की जो टोली थी, उनको कोई सांप नहीं दिखाई दिया। अंत में अमरूद के पेड़ के नीचे मलबे में एक गोखरू सांप के बच्चे का पता लगा। देखो वहाँ बहुत सारे बाग बगीचे थे, वहाँ अमरूद के पेड़ थे और अमरूद के पेड़ के नीचे मलबे में, यानी जो मतलब जो पत्तों का जो कचरा गिर जाता है नीचे, उसमें एक गोखरू सांप, गोखरू सांप कौन से होते हैं, जहरीले सांप की एक प्रजाति होती है, उसके बच्चे का पता चला। उसका एक छोटा सा बच्चा वहाँ पर चल रहा था। खुशी से भरकर शरत अपने दल सहित वहां जहाँ पहुंचा। किसी ने बताया होगा शरत को कि वहां पर गोखरू सांप का बच्चा है, तो शरत बहुत खुश हुआ कि आज तो मैं उसको क्या करूंगा, वश में करके ही रहूंगा या निर्जीव करके ही रहूंगा। तो खुशी से भरकर शरत अपने दल सहित वहां जा पहुंचा और उसे बाहर निकालने के लिए छेड़ने लगा। वो मलबे में बैठा हुआ था। बच्चों जीव कभी भी आकर के आगे से नहीं काटता है जब तक कि उसको अपन छेड़े नहीं। अब शरत उसको बाहर निकालने के लिए उसको छेड़ने लगा। बालकों के इस अत्याचार से क्षुब्ध होकर सांप के उस बच्चे ने अपना फन उठा लिया और शरत इसी क्षण की राह देख रहा था। शरत को तो उसके फण पे छड़ी लगानी थी। अब बालक जब उसको परेशान कर रहे थे, किसको, सांप के बच्चे को, तो वो क्षुब्ध हो गया, यानी क्रोधित या कुपित हो गया। किसी भी जीव को हम बार बार तंग करते हैं तो परेशान तो होता ही है, तो उसको गुस्सा आ गया और सांप के उस बच्चे ने अपना फण ऊपर उठा लिया। शरत इसी इंतजार में था, क्योंकि शरत ने उस संसार कोश नामक पुस्तक में पढ़ा था कि सांप के फण पे यदि ये जड़ की बेल लगा दी जाए तो वो निर्जीव हो जाता है। शरत इसी क्षण की राह देख रहा था। तुरंत आगे बढ़कर उसने बेल की जड़ उसके सामने कर दी और उसे विश्वास था कि अभी वह सांप सिर नीचा करके क्षमा प्रार्थना करना लगेगा। यानी कि अब उसको शरत ने पुस्तक में पढ़ लिया था, इसलिए शरत सोच रहा था जैसे ही मैं छड़ी सांप के फण के आगे लगाऊंगा, सांप एकदम नीचे की तरफ झुक जाएगा और झुक करके मरने जैसा हो जाएगा, यानी मेरे से अब क्या करेगा, वो क्षमा प्रार्थना करेगा सांप का बच्चा कि भाई तू इसको हटा ले, नहीं तो मैं मर जाऊंगा। लेकिन निस्तेज होना तो दूर, वह बच्चा बार बार उस जड़ को डसने लगा। निस्तेज माना तेज रहित, डसना मतलब काटना, यानी वो जो सांप का फन नीचा होना तो दूर, बल्कि गुस्से से भर के वो सांप का बच्चा बार बार उसको अपनी मतलब जो मुंह से काटने लगा। सांप का काटने को हम कहते हैं डसना, और उस जड़ को बार बार डसने लगा। यह देखकर बालक भयातुर हो उठे। भयातुर मतलब डर से व्याकुल हो उठे बालक। सारे बच्चे डर गए, भाई ये सांप तो मरा नहीं, ऊपर से जड़ को डस रहा है। तब मणि मामा कहीं से लाठी लेकर आए और उन्होंने सनातन रीति से उस बाल सर्प का संहार कर डाला। अब उन्होंने देखा कि ये सर्प तो मतलब इससे जड़ से कुछ नहीं हुआ इसका, उल्टा ये तो जड़ को ही डस रहा है। तो इतनी देर में मणि मामा जो उसके साथ नहाने गंगा जी में गए थे ना, किसके साथ, शरद के साथ, और आने के बाद पिटाई कर खाई थी, वो ही मणि मामा कहीं से लाठी लेकर आए और उन्होंने सनातन रीति से यानी परंपरागत तरीके से, बच्चों जानवरों को मारना बहुत बड़ा पाप है, लेकिन पुराने समय में लोग को जहाँ सर्प देख जाता था, पहले लोग मारते भी नहीं थे, लेकिन ये बच्चे हैं, उन्होंने क्या किया, सनातन रीति यानी परंपरागत रीति से उस बाल सर्प का यानी जो बच्चे का सर्प, बच्चा सर्प था, सांप का बच्चा था, उसको मार डाला यानी संहार कर डाला उसका। ऐसा लगता है तब तक शरद की भेंट विलासी के मृत्युंजय से नहीं हुई थी। यानी अभी तो शरद बालक ही था, शरद जब शरद चंद्र बंदोपाध्याय बन गए तो इन्होंने एक अपनी रचना लिखी थी विलासी। विलासी का एक पात्र था मृत्युंजय, क्या नाम था उसका, मृत्युंजय। तो यहाँ लेखक ये कहना चाहते हैं कि उन्होंने सर्प को मारा, यानी जो शरद चंद्र थे वो बहुत दयालु मन के थे, दयालु दिल के थे, वो कभी किसी जीव की हत्या नहीं कर सकते थे, लेकिन तब तक उन्हें ज़्यादा ज्ञान नहीं था शरद को। तो लेखक के अनुसार शरद की भेंट तब तक शरद के द्वारा रचित रचना है विलासी, उसके एक पात्र है मृत्युंजय, यानी मृत्युंजय बहुत दयालु पात्र होगा या जो कुछ भी होगा, विलासी का जो पात्र है कि उससे उसकी भेंट नहीं हुई होगी, तभी शरद ने उसको सांप को मारने दिया। जड़ दिखाने से पूर्व एक काम और भी तो करना होता है, यानी केवल जड़ ही नहीं दिखानी थी सांप को। अब शरद को ध्यान आया कि इसको जड़ दिखाने से पहले एक काम और करना था। जिस सांप को जड़ी दिखाकर भगाना हो पहले उसका मुंह गर्म लोहे की सीख से कई बार दाग दो, फिर चाहे उसे जड़ी दिखाई जाए चाहे कोई मामूली सी सीख, उसे भागकर जान बचानी ही सूझेगी। बच्चों अब शरद को ध्यान आया कि जड़ मतलब जो पेड़ की जड़ की, बेल की जड़ इसको दिखाई, उससे पहले एक काम और करना था। जिस सांप को जड़ी दिखाकर भगाना हो या मारना हो तो पहले उसके मुंह को गर्म लोहे की सीख से कई बार दाग दो, दाग दो मतलब जला दो। गरम गरम लोहे की सीख यदि सांप के मुंह पे लगा देंगे तो बच्चों वो तो फिर परेशान होएगा ना, जलन होएगी उसको, तो वो क्या करेगा फिर, चाहे उसे तुम जड़ी दिखाओ चाहे कोई और मामूली सी सीख दिखाओ, उसे भागकर जान बचाने की जान बचाने की ही सूझेगी। यानी जानवर है, यदि हम उसको तड़पाएंगे परेशान करेंगे तो वो भागेगा ही। श्रीकांत और विलासी आदि अपनी रचनाओं में कथा शिल्पी शरद चंद्र ने इस विद्या की अच्छी चर्चा की है। यानी शरद चंद्र जब बाद में बहुत बड़े लेखक बने तब उन्होंने श्रीकांत और विलासी नाम की रचनाएं लिखी, उपन्यास थे। उन रचनाओं में उन्होंने कथा शिल्पी यानी कथा या कहानी के रचना करने वाले शरद चंद्र ने इस विद्या की बहुत अच्छी चर्चा की है कि यदि तुम्हें किसी को मामूली चीज़ से मारकर भगाना है तो पहले उसके लिए उसे कोई कड़वी या कठिन चीज़ खिलानी पड़ेगी। जिस प्रकार की केवल जड़ दिखानी है सांप को तो सांप जड़ से नहीं मरेगा, उससे पहले उसको गर्म लोहे की सीख से दागना पड़ेगा, फिर तो जड़ दिखाओ चाहे मत दिखाओ स्वयं भाग जाएगा। इस तरीके की कुछ जो कथाएं हैं उन्होंने अपनी श्रीकांत और विलासी उपन्यास में लिखी है।
आगे लेखक कहते हैं, इन शरारतों के बीच कभी-कभी यह भी देखा जाता था कि दलपति गैर हाजिर है। दलपति यहाँ किसको कहा गया है? शरद चंद को। ये ऐसी शरारतें करते थे, कभी अमरूदों के बाग से अमरूद चुराते थे, कभी गंगा के वो जो गड्ढे बने हुए थे उन गड्ढों में कूद कूद करके नहाते थे, कभी वो जो भूताहा मकान था उसमें अखाड़ा बना लिया था। मतलब नानाओं का जो अनुशासन था उस अनुशासन को तोड़ना उन्हें बहुत प्रिय था। पतंगे उड़ाना, लट्टू घुमाना, बच्चों में चीज़ें बांटना, मतलब बहुत सारे काम ऐसे थे जो शरद किया करते थे। और इन शरारतों के बीच में इतनी सारी शरारत करने के बाद में कभी-कभी यह भी देखा जाता था कि दलपति यानी श-, जो शरत है वो गैर हाजिर है। गैर हाजिर मतलब अनुपस्थित है। कई बार बच्चे ढूंढते थे आज शरद कहाँ चला गया, पुकार उठती कहाँ गए शरद दा, सर यही तो थे, कहाँ थे, कुछ पता नहीं लगता। परंतु जब खोज खबर कर सब थक जाती तो न जाने कहाँ से आकर वह स्वयं हाजिर हो जाता यानी उपस्थित हो जाता। बच्चे पूछते शरद दा कहाँ है, दूसरे बच्चे कहते यहीं तो है, अभी कहाँ है। तो जब तो वो नहीं मिलता, लेकिन जब बच्चे और खोज खबर कर खोजने जाते उसको तो स्वयं ही आकर के वहाँ उपस्थित हो जाता था। बच्चे उसे घेर लेते और पूछते कहाँ चले गए थे? तपोवन। तो वो क्या जवाब देता, मैं तपोवन में गया था। तपोवन तपस्या करने के लिए, जहाँ अनुकूल वन, अनुकूल जगह होती है, जहाँ चारों तरफ पेड़ पौधे होते हैं, गंगा का किनारा है, हरी सूरज की रोशनी आ रही है और चारों तरफ हरियाली है, उसे तपोवन कहते हैं। जब बच्चे उससे पूछते थे शरद से कि आप कहाँ चले गए थे, तो शरद कहता मैं तपोवन में गया था। ये तपोवन कहाँ है, हमें भी दिखाओ। बाल सुलभ जो बातचीत है वो यहाँ बताई जा रही है। बच्चे पूछ रहे हैं कि तपोवन कहाँ है, जरा हमें भी बताओ। उसने किसी को भी तपोवन का पता नहीं बतलाया, लेकिन सुरेंद्र मामा से उसकी सबसे अधिक पड़ती थी, पड़ती थी मतलब सामंजस्य बैठता था। कई सारे मामा थे, देवी मामा, मणि मामा, सुरेंद्र मामा। तो ये जो सुरेंद्र मामा थे उससे उनका बहुत अधिक ए, मतलब सामंजस्य बैठता था, बहुत अधिक पड़ती थी। उसने तपोवन का पता शरत ने किसी को नहीं बताया, लेकिन सुरेंद्र को उसने बताया। शायद इसलिए बताया कि सुरेंद्र ने उसकी माँ का दूध पिया था। बच्चों उसके जो मामा थे वो उसकी हम उम्र थे। सुरेंद्र ने क्या किया था, शरद की माँ का दूध पिया। वह अभी छोटा ही था कि उसकी माँ को फिर से संतान होने की संभावना दिखाई दी। यानी सुरेंद्र अभी छोटा ही था और उसकी माँ को फिर से दूसरी संतान होने की संभावना दिखाई दी, तो उसकी माँ ने उसको दूध पिलाना छोड़ दिया था। उधर शरद का छोटा भाई शैशव में ही चल बसा था। शैशव माने शिशु अवस्था का समय, यानी जो चीज छोटा, बहुत छोटा था शरद का भाई, उसका देहांत हो गया था। और इधर सुरेंद्र की माँ के दूसरी संतान होने वाली थी, इसलिए सुरेंद्र ने अपनी माँ का दूध पीना छोड़ा था। तब किसकी माँ ने, तब शरद की माँ ने सुरेंद्र को अपना दूध पिलाकर पाला था। इसलिए कहते हैं सुरेंद्र की और शरद की बहुत अधिक बनती थी। इसलिए बहुत अनुनय विनय, अनुनय विनय का मतलब है विनय पूर्वक प्रार्थना करना। सुरेंद्र ने उससे बहुत प्रार्थना की, किससे, शरद से, कि मुझे तुम्हारा तपोवन दिखला दो। करने पर एक दिन वह उसको साथ लेकर, किसको, सुरेंद्र को साथ लेकर तपोवन गया। और जाने से पूर्व उसने सुरेंद्र से क्या कहा, देखो शरद ने, कि मैं तुझे वहां ले तो चलूंगा, परंतु तू सूर्य, गंगा और हिमालय को साक्षी करके यह प्रतिज्ञा करके किसी और को इस स्थान का पता नहीं बतलाएगा। मतलब कुल मिला करके शरद वहाँ स्वयं अकेला ही रहना चाहता था, शांति की खोज में था बच्चों।
जो गुण आगे जाके आने वाले होते हैं वो शुरुआत से ही पता चल जाते हैं। जैसे कहावत है, पूत के पांव पालने में ही दिखते हैं। शरत क्या था, हालांकि शरारतें किया करता था शरत, लेकिन वो मन स्थिति को अपनी को हमेशा संतुलन में रखा करता था। तपोवन में रह करके वो अपनी मन की स्थिति को शांति से व्यतीत करना चाहता था। अब जब उसने सुरेंद्र को कहा कि मैं तुझे तपोवन ले तो जाऊंगा, सुरेंद्र से उसकी अच्छी बनती थी, और क्यों बनती थी मैंने आपको बताया, लेकिन लेके तो जाऊंगा, लेकिन वहाँ परंतु तुझे सूर्य, गंगा और हिमालय को साक्षी करके, साक्षी मतलब इन तीनों को गवाह मान करके, तीनों प्रकृति की चीज़ें, सूर्य भी, हिमालय भी और गंगा भी, और तीनों बहुत पवित्र हैं, इन तीनों को साक्षी मान के यानी यह प्रतिज्ञा कर इस तरीके की कसम दिलाई कि किसी और को भी इस स्थान का पता तू नहीं बतलाएगा, मैं तुझे तपोवन दिखा तो दूंगा। सुरेंद्र बोला, मैं सूर्य को साक्षी करके प्रतिज्ञा करता हूँ कि किसी और को इस स्थान का पता नहीं बतलाऊंगा। मैं गंगा को साक्षी करके प्रतिज्ञा करता हूँ कि किसी और को इस स्थान का पता नहीं बतलाऊंगा। मैं हिमालय को साक्षी करके प्रतिज्ञा करता हूँ कि किसी और को इस स्थान का पता नहीं बताऊंगा। मतलब सुरेंद्र ने तीन बार अलग अलग, पहले किसकी, सूर्य को साक्षी माना, फिर उसने गंगा को साक्षी माना, फिर उसने हिमालय को साक्षी माना, और तीनों को अलग अलग साक्षी मान करके उसने प्रतिज्ञा की, कसम की, कसम खाई कि मैं इस जगह का पता किसी भी बच्चे को नहीं बतलाऊंगा, तू मुझे एक बार तपोवन दिखा दे। अब चल। घोष परिवार के मकान के उत्तर में गंगा के बिल्कुल पास ही एक कमरे के नीचे नीम और करौंदे के पेड़ ने उस जगह को घेर कर अंधकार से आच्छन्न कर रखा था। आच्छन्न मतलब घिरा हुआ था। क्या था, जो घोष परिवार, जो गांग, एक घोष परिवार के मकान में, गांगुली वालों का परिवार नहीं, कोई दूसरे का मकान था घोष परिवार, उस परिवार के मकान के उत्तर में, उस मकान के उत्तर में गंगा के बिल्कुल पास में, गंगा नदी उनके घर के पास में ही बहती थी, उसके पास में एक कमरे के नीचे नीम और करेंदों के पेड़ों ने, बच्चों कई बार क्या होता है, वो जंगली इलाका तो था ही, जंगल का बहुत सारे मतलब नीम का पेड़ हो गया और करौंदे की जो झाड़ियाँ होती हैं, छोटे छोटे करौंदे आते हैं, उनकी झाड़ियों ने उस जगह को घेर कर अंधकार से आच्छन्न कर रखा था। आच्छन्न मतलब घेर के अंधकार से पूर्ण रूपेण वहाँ अंधेरा कर रखा था। नाना लताओं ने, नाना यानी अनेक प्रकार की, नाना मतलब अनेक प्रकार की या बहुत प्रकार की लताओं ने, पहले तो पेड़ थे, करौंदे की झाड़ियाँ थी और उनके और बहुत सारी बेलें चढ़ी हुई थी, लताएं चढ़ी हुई थी और उसको चारों ओर से ढक लिया था कि मनुष्य का उसमें प्रवेश करना बड़ा कठिन था। मतलब कई बार आपने देखा ना, पेड़ भी आपस में इतनी बुरी तरह उलझ जाते हैं कि व्यक्ति उनको खोल करके अंदर नहीं जा सकता। यानी नीम के पेड़ और करौंदे, उन सबको मिला करने, सबने मिला करके मतलब उसको अच्छे से ढक रखा था। बड़ी सावधानी से, यानी बड़ी सावधानी से एक स्थान की लताओं को हटाकर शरत उसके भीतर गया और वहाँ थोड़ी सी साफ सुथरी जगह थी। यानी शरत ने वहाँ जगह पहले ही बना रखी थी और रास्ता भी बना रखा था। शरत को पता था यहाँ से अंदर जाने का रास्ता है, तो शरत ने उन लताओं को हटाया और हटा करके सावधानी से शरत उसके भीतर गया, वहाँ थोड़ी सी साफ सुथरी जगह थी, यानी उन लताओं के, उन पेड़ों के बीच में शरत ने एक बहुत अच्छी साफ सुथरी सी जगह बना रखी थी। हरी भरी लताओं के भीतर से सूर्य की उज्जवल किरणें छन छन कर आ रही थी और उनके कारण स्निग्ध हरित प्रकाश फैल गया था। देखकर आंखें जुड़ाने लगी और मन गदगद होकर मानो किसी स्वप्न लोक में पहुंच गया। अब देखो, जब शरत उसके अंदर गया तो क्या देखा, हरी भरी लताओं के भीतर सूर्य की उज्जवल किरणें छन छन कर आ रही थी। उज्जवल यानी सफ़ेद चमकीली किरणें, हरी भरी लताओं में से जो उनके लताओं के बीच में जो जगह होती है उनमें से सूरज की किरणें छन छन कर उस तपोवन में आ रही थी और उनके कारण, उन किरणों के कारण स्निग्ध हरित प्रकाश, स्निग्ध हरित प्रकाश, स्निग्ध का मतलब होता है प्रेम युक्त और शीतल, हरित यानी हरित प्रकाश यानी हरे रंग का प्रकाश। प्रकाश तो बच्चों सात रंग का होता है, लेकिन हरे रंग का इसलिए दिखाई दे रहा था क्योंकि वो उन हरे हरे पेड़ों में से और बेलों में से होकर आ रहा था। शीतल और चमकीला, कैसा प्रेम युक्त व शीतल हरा प्रकाश पूरा उसके अंदर, तपोवन के अंदर जो उसने तपोवन बना रखा था उसमें फैला हुआ था। देख कर आंखें जुड़ाने लगी, आंखें जुड़ाने लगी यानी आंखों में संतोष उत्पन्न होने लगा। बड़ी शांति की जगह थी, बहुत अच्छी जगह थी। इस उस प्रकाश को देख करके और उस स्थान को देख करके क्या हुआ, मन प्रसन्न होने लगा और आंखों में संतोष उत्पन्न होने लगा। और मानो और मन गदगद होकर, गदगद होकर यानी बहुत प्रसन्न होकर किसी स्वप्न लोक में पहुंच गया। स्वप्न लोक यानी कल्पना के लोक में पहुंच गया। मन कहाँ पहुंच गया, कल्पना के लोक में पहुंच गया। एक बड़ा सा पत्थर वहां रखा हुआ था उस तपोवन को जो उसने बना रखा था छोटी सी जगह में, वहाँ एक बड़ा सा पत्थर रखा था, उसके ऊपर बैठकर शरत ने सुरेंद्र को बुलाया। यानी खुद अंदर घुस चला गया अंदर, और अंदर जाके ये अंदर का वर्णन है कि उज्जवल किरणें आ रही थी, स्निग्ध हरित प्रकाश चारों तरफ फैला हुआ था और मन एकदम अंदर जाते ही शांति की ओर जाने लगा, यानी प्रेम और संतोष और शीतलता वहाँ मन को लगने लगी। तब वहाँ क्या था, एक बड़ा सा पत्थर शरत ने रख रखा था और उस पत्थर के ऊपर वो बैठ गया और उसने सुरेंद्र को अंदर बुलाया। सुरेंद्र डरते डरते पास जा बैठा। नीचे खरस्रोत्रा गंगा बह रही थी। खरस्रोत्रा मतलब तेज धार वाली गंगा, तेज धार वाली गंगा नीचे से उस कमरे के नीचे जहाँ वो तप कमरे के नीचे उसने तपोवन बना रखा था और तपोवन के जस्ट नीचे ही क्या है, खर स्रोत यानी तेज धार वाली गंगा बह रही थी। दूर पार का दृश्य साफ साफ दिखाई दे रहा था। मंद मंद शीतल पवन की मृदु हिलेरे शरीर को पुलक से भर रही थी। यानी कि इतना अच्छा स्थान था, इतनी अच्छी जगह थी। मंद मंद यानी धीरे धीरे, मृदु हिलोरे, मृदु लहरें यानी मीठी या कोमल पानी की लहरें क्या कर रही थी, शरीर को पुलक से भर रही थी, प्रसन्नता या रोमांच से भर रही थी। उसने सुरेंद्र को अंदर बुलाया। सुरेंद्र अंदर डरते डरते गया, भैया अंदर पता नहीं इसने क्या कर रखा है। तो उसने वहां जाकर देखा नीचे तेज धार वाली गंगा बह रही है, साथ ही उसकी गंगा का दूसरा जो पार है उसका दृश्य बिल्कुल साफ दिखाई दे रहा है। मंद मंद यानी धीमी धीमी शीतल शीतल हवा चल हवा चल रही है, जो मृदु हिलेरे, मृदु हिलोरे यानी मीठी और कोमल, हिलोरे यानी जो पानी की लहरें गंगा में हृदय उससे हवा से जो पानी की लहरें उड़ रही, उठ रही है, वो शरीर को प्रसन्नता से भर रही है, रोमांच से भर रही है। सुरेंद्र ने मुग्ध होकर, यानी उस सारे वातावरण के ऊपर मोहित होकर कहा, यह जगह तो बहुत सुंदर है, मतलब ये जगह तो तूने हमको पहले बताई नहीं, इतनी सुंदर जगह है। शरद बोला, हाँ, इस जगह आकर बैठना मुझे बहुत अच्छा लगता है। न जाने क्या क्या सोच सोचा करता हूँ, बड़ी बड़ी बातें सब यही दिमाग में आती है। बच्चों, जहाँ एकांत हो, आप भी जब पढ़ने बैठते हो, घर में आवाज़ें आती है तो हमारा ध्यान डाइवर्ट होता है, हमारा ध्यान उस तरफ चला जाता है कि बाहर क्या हो रहा है। लेकिन हम शांति से यदि पढ़ने बैठते हैं, शांति से, तो हमारा ध्यान केवल जिस चीज़ को हम पढ़ रहे हैं उसी की तरफ रहता है। तो शरद बोला, इस जगह आकर बैठना मुझे बहुत अच्छा लगता है और न जाने क्या-क्या यहाँ आकर के सोचा करता हूँ, क्या-क्या चीज़ें मेरे दिमाग में आती हैं यहाँ आने पर, और बड़ी-बड़ी सारी बातें मेरे दिमाग में यहीं आती है, मतलब यहीं बैठ करके आती है, घर में नहीं आती है, क्योंकि घर में क्या इतने सारे मेम्बर हैं, इतने सारे सदस्य हैं, तो शोरगुल होता रहता है। सुरेंद्र ने कहा, सचमुच ऐसा लगता है कि जैसे तपोवन में आ गए। सुरेंद्र को भी वह जगह बहुत अच्छी लगी है। सुरेंद्र ने कहा, सचमुच में ऐसा लग रहा है जैसे मैं किसी तपोवन में ही आ गया हूँ। आज समझाऊं कि इस बार तुमने अंक गणित में सौ में से सौ अंक कैसे पाए थे। यानी सुरेंद्र कह रहा है तुम यहाँ बैठ करके अपनी पढ़ाई के बारे में सोचते हो, इसलिए मुझे पता चला इतनी शांति की जगह बैठ के पढ़ोगे तो ज़रूर है सौ में से सौ ही नंबर मिलेंगे, इसलिए मुझे आज पता चला कि अंक गणित में से तुम्हारे सौ में से सौ नंबर कैसे आए। न जाने कितनी बार वह इस पवित्र मौन एकांत में आकर बैठा होगा, यानी शरत है जो न जाने कितनी बार इस जगह आकर के बैठा होगा, उसने पता नहीं क्या क्या कल्पनाएं की होगी और क्या क्या सोचा होगा। दूर से आती बच्चों की शरारतों की आवाज़ें गंगा की कलकल ध्वनि में मिलकर एक रहस्यमय वातावरण का निर्माण करती होगी। यानी कि यहाँ सुरेंद्र और शरद दोनों बैठे हैं और लेखक कह रहे हैं कि दूर से आती बच्चों की शरारतों की आवाज़ और गंगा की कलकल की आवाज़, दोनों आवाज़ें जब आपस में मिल जाती है तो एक रहस्य से भरी आवाज़ बन जाती है और एक रहस्यमय वातावरण का निर्माण हो जाता है। यानी कि जो शरत है वो इस वातावरण में आकर के बैठता है जब बच्चों की आवाज़ के आवाज़ गंगा की कलकल आवाज़ में मिल जाती है और एक बहुत सुंदर वातावरण का निर्माण होता है। प्रकृति का सौंदर्य जैसे उसके थके मन तन मन को सहलाता होगा और तब उसने मन ही मन प्रतिज्ञा की होगी, मैं सूर्य गंगा और हिमालय को साक्षी करके प्रतिज्ञा करता हूँ कि जीवन भर सौंदर्य की उपासना करूँगा। लेखक प्रभाकर यहाँ शरतचंद्र जी के बारे में कह रहे हैं कि किस तरह वो वहाँ जाकर बैठते थे और प्रकृति का सौंदर्य, जो प्रकृति का सौंदर्य था वो उन्हें शरद जी को बहुत लुभाता था, तो प्रकृति का सौंदर्य उसके थके तन मन को सहलाता। सहलाने का मतलब है प्यार भरा हाथ फेरता, यानी जो जब शरद इन सब चीज़ों से थक जाता और उस तपोवन में आकर के बैठता था तो उसका थका हुआ जो शरीर है और थका हुआ जो मन है उसको सहलाने के लिए क्या करता था वातावरण, वो क्या करता था, प्यार भरा हाथ फेरता था। जो प्रकृति का सौंदर्य है वो उसको सहलाता था। सूर्य गंगा और हिमालय को साक्षी करके, देखो बच्चों, ये प्रकृति की चीज़ें हैं और तीनों ही बहुत पवित्र चीज़ें हैं। इन तीनों को, सूर्य को, गंगा को और हिमालय को साक्षी करके हुए प्रतिज्ञा करता हूँ कि मैं जीवन भर सौंदर्य की उपासना करूँगा। यानी यहाँ बैठ करके शरत ये कह, ये मन ही मन में कहता होगा कि मैं सूर्य की, गंगा की और हिमालय की, हिमालय तीनों को साक्षी मान करके आज ये प्रतिज्ञा करता हूँ कि मैं जीवन भर सौंदर्य की उपासना यानी पूजा करूँगा। सौंदर्य बोध का ज्ञान तो उसे अपने पिता से किसमें मिला था? विरासत में मिला था। उसके पिता भी सौंदर्य बोध के उपासक थे और वह स्वयं भी सौंदर्य बोध का और प्रकृति का बहुत बड़ा उपासक था कि मैं जीवन भर अन्याय के विरुद्ध लड़ूंगा, कि कभी छोटा काम नहीं करूंगा। उसने अनुभव किया होगा कि घर में एकांत नहीं है, यानी वहाँ बैठ करके वो ये सब चीज़ें सोचा करता होगा और साथ ही उसने यह भी सोचा होगा शरत ने कि मैं जीवन भर अन्याय के विरुद्ध लड़ूंगा और कभी कोई छोटा काम नहीं करूंगा जिससे किसी को तकलीफ हो। फिर आगे लेखक कहते हैं कि शरत ने यह अनुभव किया होगा। तपोवन में शरत क्यों जाता था? इसलिए जाता था कि उसे अनुभव हुआ होगा कि घर में एकांत नहीं है, क्योंकि घर में बहुत सारे सदस्य थे और बच्चे बच्चे सब साथ में रहा करते थे। जरा जरा सी ध्वनि मस्तिष्क में प्रतिध्वनि पैदा करती है। प्रतिध्वनि मतलब ध्वनि से परिवर्तित होकर आने वाली ध्वनि। कई बार घर में माहौल खराब हो जाता है और तेज तेज आवाज़ें आती है, वो आवाज़ें जब दिमाग में लगती है तो दिमाग में लगने के बाद में वो ऐसा लगता है मानो प्रतिध्वनि फैल गई, चारों तरफ वो आवाज़ फैल गई। तो लेखक यहाँ बताना चाह रहे हैं कि घर में जरा जरा सी ध्वनि मस्तिष्क में प्रतिध्वनि पैदा करती है और उभरते हुए चित्र को धुंधला कर देती है। यानी हम किसी चीज़ के बारे में सोच रहे हैं, हम घर में बैठे हैं, हमारे घर में एकांत नहीं है और हम किसी चीज़ के बारे में सोच रहे हैं और सोचते सोचते अचानक बाहर से कोई तेज़ आवाज़ आती है और तेज़ आवाज़ आते ही जिस चीज़ को हम सोच रहे हैं, जो चित्र हमारे मन मस्तिष्क में बन रहा है, वो एकदम धुंधला हो जाता है, यानी वो हमारे मन मस्तिष्क से निकल जाता है और हमारा ध्यान भटक कर उस आवाज़ की तरफ चला जाता है। तभी उसने इस तपोवन को ढूंढ निकाला। तो उसने एकांत में रहने के लिए, मन को शांत करने के लिए और शांत मन से कुछ अच्छा सोचने के लिए, सौंदर्य बोध की उपासना करने के लिए उसने ज़रूर इस तपोवन को ढूंढ निकाला होगा। लेकिन उसने अंक गणित में ही शत प्रतिशत अंक नहीं पाए थे। अंग्रेजी स्कूल के प्रथम वर्ष में उसने परीक्षा में प्रथम स्थान भी पाया था। देखो बच्चों, शरार जितना शरारतों में जितनी ज़्यादा वो शरारतें करता था उतना ही वो पढ़ने में बहुत अच्छा था। शुरू शुरू में जब उस वो केवल बोधपाठ पढ़ के आया था तो उसे साहित्य क्या लगता था? उसे साहित्य ऐसा लगता था मानो साहित्य केवल दुख देने के लिए ही आया है, कि मनुष्य को कष्ट पहुंचाने के लिए ही बना है। लेकिन बाद में उसने बहुत मेहनत की, बहुत परिश्रम किया और परिश्रम करके अपना एक स्थान बनाया। उसने अंक गणित में ही शत प्रतिशत अंक प्राप्त नहीं किए, बल्कि उसने क्या किया, स्कूल के प्रथम वर्ष में भी उसने परीक्षा में प्रथम स्थान पाया। हुआ यह कि छात्रवृत्ति की परीक्षा पास करने के बाद अंग्रेजी पढ़ने के लिए उसे नीचे की कक्षा में दाखिल होना पड़ा। दाखिल माना प्रविष्ट होना पड़ा। बच्चों, पहले वो छात्रवृत्ति की स्कूल में पढ़ता था और छात्रवृत्ति की स्कूल में जब वो पढ़ करके पास हो गया तो अब उसको अंग्रेजी स्कूल में उसको एडमिशन मिला, भर्ती कराया गया। तो वहाँ उसे अच्छी अंग्रेजी के लिए पहले नीचे की कक्षा में डाला गया यानी दाखिल होना पड़ा, इसलिए दूसरे विषय उसके लिए सहज हो गए यानी सरल हो गए और वह बीच में ही एक वर्ष लांग कर ऊपर की कक्षा में पहुंच गया। बच्चों, पहले वो छात्रवृत्ति की स्कूल में पढ़ता था, अब छात्रवृत्ति की परीक्षा जब उसने वहाँ पास कर ली तो उसको अंग्रेजी स्कूल में डाला गया, लेकिन वहाँ उसको अंग्रेजी नहीं आती थी इसलिए उसको नीचे की कक्षा में डाला गया। जब उसने नीचे की कक्षा में अंग्रेजी पढ़ने लगी तो बाकी के दूसरे विषय उसके लिए बहुत सरल हो गए, इसलिए उसने बीच में ही एक वर्ष में ही लांग करके ऊपर की कक्षा में वो चला गया। इन सब बातों से जहाँ मित्रों में उसकी प्रतिष्ठा बढ़ी, इन सब बातों से क्या हुआ भाई, शरत वैसे भी दलपति था और इन सब चीज़ों से पढ़ने में भी होशियार था और एक ही वर्ष में दूसरी कक्षा में चला गया आगे, तो उसका अपने मित्रों में बहुत सम्मान बढ़ गया और वहाँ गुरुजन भी आश्वस्त हो गए यानी संतुष्ट हो गए कि स्कूल में एक छोटा सा पुस्तकालय भी था, वहीं से लेकर उसने उस युग के सभी प्रसिद्ध लेखकों की रचनाएं पढ़ डाली। यानी कि वो पढ़ने में होशियार था और एक ही वर्ष में दो क्लासें जब उसने पास कर ली तो उसकी अपने दोस्तों के बीच में उसकी प्रतिष्ठा यानी सम्मान बढ़ गया। उधर गुरुजी भी संतुष्ट हो गए कि क्या है, शरत पढ़ने में अच्छा है, अगर इसने एक वर्ष में दो क्लासें पास की तो बहुत अच्छी बात है। वहाँ स्कूल में क्या था, एक छोटा सा पुस्तकालय भी था, वहीं से लेकर उसने उस युग के सभी प्रसिद्ध लेखकों की रचनाएं पढ़ डाली। बच्चों, शरत को पढ़ने का शुरू से ही बहुत शौक था। पहले वो अपने पिता के पुस्तकालय से पुस्तकें लेकर के पढ़ा करता था। युग संधि के उस काल में, युग संधि मतलब दो युगों के काल के मिलने का समय, युग संधि यानी कि कुल मिलाकर के लोग आधुनिकता की तरफ भी जा रहे थे। उन दिनों लोग थोड़े आधुनिकता की तरफ जा रहे थे, कुछ लोग अपने वही पुरातन समय में थे। मतलब हम, आपको पता है समय सदैव बदलता है, परिस्थितियां हमेशा एक जैसी नहीं रहती और समय बदलता चला जाता है। तो दो युगों की संधि का समय था, लोग थोड़ा थोड़ा आधुनिक काल की तरफ चल रहे थे, यानी जो युवा पीढ़ी थी वो क्या कर रही थी, साहित्य में अपनी रुचि दिखा रही थी। तो युग संधि के उस काल में जब कर्ता लोग यानी जो कार्य करने वाले लोग हैं, जो बड़े लोग थे, वो चंडी मंडप में बैठकर चौपड़ को लेकर शोर मचाते, तब किशोर वय के लोग चोरी चोरी बंकिम रविंद्र की पुस्तकों के पन्ने पर लड़ते। यानी युग संधि का समय था, आधुनिक समय था, जो कर्ता लोग थे यानी जो कार्य करने वाले लोग थे, जो अधेड़ उम्र के लोग थे, वो चंडी मंडप में बैठ जाते थे शाम के टाइम में और वहां पर चौपड़ खेलते हुए शोर मचाते थे। लोग चौपालों पे बैठते ना उस तरीके से। लेकिन किशोर वय के, किशोर वय का मतलब है किशोर की उम्र के, 18 साल की, 17-18 साल की उम्र के जो लड़के थे वो क्या करते थे, वो चोरी चोरी, यानी उन दिनों पढ़ने का तो था भाई पढ़ो, पर इस तरीके की लेखों के साथ, लेखकों के साहित्य पढ़ने का समय नहीं था। मतलब जो कर्ता लोग थे वो पढ़ने नहीं दिया करते थे, केवल अपने कोर्स की किताबें पढ़ो। लेकिन उस वक्त क्या था, किशोर उम्र के लोग थे जो चोरी चोरी बंकिम चंद्र चटर्जी और रविन्द्रनाथ टैगोर की पुस्तकों के पन्ने पलटते थे, यानी उनको पढ़ा करते थे। लेकिन शरद केवल पढ़ता ही नहीं था, उसको समझने और आसपास के वातावरण का सूक्ष्म अध्ययन करने की सहज प्रतिभा भी उसमें थी। शरद केवल साहित्य को पढ़ता ही नहीं था, बल्कि साहित्य को समझता था और उसके साथ साथ साहित्य में पढ़ने के बाद साहित्य के मतलब अपने आसपास के वातावरण का सूक्ष्म अध्ययन करता था। ये प्रतिभा उसके अंदर विद्यमान थी।
वह हर वस्तु को बहुत करीबी से देखता था, यानी जिसको पढ़ता था उसको जीवन में उतारता था और साथ ही वो बहुत करीबी से, बहुत सूक्ष्मता से किसी भी चीज़ का अध्ययन किया करता था। उस दिन अवकाश प्राप्त अध्यापक अघोरनाथ अधिकारी स्नान के लिए गंगा घाट की ओर जा रहे थे। अवकाश प्राप्त अध्यापक का मतलब रिटायर्ड कोई अध्यापक थे अघोरनाथ जी, वो नहाने के लिए गंगा घाट की ओर जा रहे थे। कपड़े उठाए पीछे पीछे चल रहा था शरद। शरद उनके कपड़े उठाए पीछे पीछे चल रहा था। एक टूटे हुए घर के भीतर से एक स्त्री के धीरे धीरे रोने का करुण स्वर सुनाई दिया। यानी जब रिटायर्ड एक टीचर थे और ये क्या कर रहे थे, स्नान के लिए गंगा घाट की ओर जा रहे थे, शरत इनके कपड़े लेके जा रहा था। तभी रास्ते में क्या हुआ, एक टूटा सा घर था, उसमें से रोने की आवाज़ आ रही थी, यानी धीरे धीरे रोने का करुण स्वर था। रोने का जो स्वर था वो धीरे धीरे करुण स्वर रोने का था। अधिकारी महोदय ठिठक गए, ठिठक गए मतलब अचानक रुक गए और बोले, ये कौन रोता है, क्या हुआ है इसे, मतलब कौन रो रहा है इस घर के अंदर, क्या हो गया इसको। शरत ने उत्तर दिया, मास्टर मुसाई इस नारी का स्वामी अंधा था, लोगों के घरों में कामकाज करके यह उसको खिलाती थी। कल रात इसका वह अंधा स्वामी, स्वामी का मतलब इसका पति, मर गया। वह बहुत दुखी है और दुखी लोग बड़े आदमियों की तरह दिखाने के लिए जोर जोर से नहीं रोते। देखो बच्चों, शरत एक बालक था और एक बालक ने कितनी बड़ी बात कही है। जब अधिकारी महोदय ने पूछा ना कि इसमें कौन रो रहा है, क्या बात है, तो उसने कहा मास्टर मुसाई इस नारी का जो स्वामी था, इस महिला का जो पति था, वो अंधा था, वो दूसरों के घरों में काम करके इसको खाना खिलाती थी। कल रात वो मर गया, इसलिए यह रो रही है, यह बहुत दुखी है। और दुखी लोग क्या करते हैं, बड़े आदमियों की तरह जोर जोर से दिखावा कर करके नहीं रोते, इसलिए धीरे धीरे करुण स्वर में रो रही है, यानी इसका जो स्वर है वो मन को बहुत दुखी करने वाला है। उनका रोना दुख विदीर्ण प्राणों का क्रंदन होता है। यानी कि यहाँ शरत क्या कह रहे हैं, शरत ये कह रहे हैं कि दुखी लोग बड़े आदमियों को दिखाने के लिए जोर जोर से नहीं रोते हैं, जो दुखी होते हैं उनका रोना दुख से विदीर्ण, विदीर्ण मतलब टूटा हुआ प्राणों का क्रंदन यानी रुदन होता है। मास्टर मुसाई ये सचमुच का रोना है। यानी कितनी बड़ी बात शरत ने यहाँ मास्टर साहब से कही, जो कि मास्टर मुसाई क्या थे, एक रिटायर्ड टीचर थे, उनसे कही कि इस औरत का रोना दुख से विदीर्ण, विदीर्ण मतलब टूटे हुए हैं, इसका मतलब हृदय एकदम टूटा हुआ है, उन टूटे हुए हृदय से प्राणों का क्रंदन यानी रुदन निकल रहा है, उन टूटे हुए हृदय से, उस टूटे हुए दिल से प्राणों का क्रंदन हो रहा है। मास्टर मुचाई यह सचमुच का रोना है, यानी यह रोना है जो सचमुच का रोना है। बड़े लोग होते हैं जो जोर जोर से रोते हैं, आंसू निकालते हैं, वो रोना नहीं होता है। छोटी आयु के बालक से रोने का इतना सूक्ष्म विवेचन सुनकर, यानी कितना सूक्ष्म विवेचन किया रोने का, कि बड़े बड़े जो लोग होते हैं वो किस तरह रोते हैं और जो वास्तव में दुखी लोग होते हैं वो किस तरह रोते हैं। अघोर बाबू विस्मित तो उठे, यानी आश्चर्यचकित तो उठे। वे कलकत्ता रहा करते थे। अघोर बाबू कहाँ रहते थे? कलकत्ता में रहते थे। लौट कर उन्होंने अपने एक मित्र से इस घटना की चर्चा की। मित्र ने कहा, जो रुदन के विभिन्न रूपों को पहचानता है वह साधारण बालक नहीं है, बड़ा होकर निश्चय मनस्त्व के व्यापार में प्रसिद्ध होगा। जब वो कलकत्ता लौट गए तो उन्होंने अपने एक मित्र से इस घटना की चर्चा की कि एक बालक मेरे साथ जा रहा था और एक, एक मकान में से युवती के रोने की आवाज़ आ रही थी। उस रोने के उस रोने के क्रंदन को उस बालक का ने बहुत सूक्ष्म विवेचन किया। तो उस मित्र ने कहा जो रुदन के यानी रोने के विभिन्न रूपों को जानता है कि कौन व्यक्ति कैसा रो रहा है। अपन भी कहते हैं ना मगरमच्छ के आंसू है, मतलब कोई झूठा रो रहा होता है। तो जो व्यक्ति रुदन के विभिन्न रूपों को पहचानता है वह साधारण बालक नहीं हो सकता। बड़ा होकर निश्चय ही मनस्तु के व्यापार में प्रसिद्ध होगा, यानी मन के गहन तत्वों को ये जानेगा। क्या करेगा? मन के गहन तत्वों को, प्रेम को ये जानेगा, रुदन को ये जानेगा और जो क्रांति के स्वर है उनको यह जानेगा। लेकिन गांगुली परिवार में यानी उसके नाना के परिवार में उसकी सहज प्रतिभा को पहचानने वाला कोई नहीं था। यानी नाना के परिवार में तो केवल एक ही काम था, पढ़ो पढ़ो और अनुशासन में रहो। उसकी प्रतिभा को वहाँ किसी ने नहीं पहचाना। इस घोर आदर्शवादी परिवार में केवल एक ही व्यक्ति ऐसा था जिस पर नवयुग की हवा का कुछ प्रभाव हुआ। युग संधि चल रही थी, लोग आधुनिकता की तरफ भी चल रहे थे, तो इस घोर आदर्शवादी परिवार में यानी गांगुली परिवार में, शरद के नाना के परिवार में केवल एक ही व्यक्ति ऐसा था जिस पर नवयुग यानी नया युग, आधुनिक काल की हवा का कुछ प्रभाव हुआ। वे थे केदारनाथ के चौथे भाई अमरनाथ। सबसे छोटा भाई था उनके नाना का, यानी सबसे छोटे नाना थे शरद के। वे शौकीन तबीयत के थे। शौकीन यानी तबीयत यानी स्वभाव, मतलब शौकीन स्वभाव के थे। उनको कई तरीके के शौक थे। वे कबूतर पालते थे और उस युग में कंघा, शीशा और ब्रश इत्यादि का प्रयोग किया करते थे। बच्चों पुराने ज़माने में सरसों का तेल लगाया और ऐसे ही बाल वाल बनाए नहा धो के और लोग चले जाते थे। लेकिन ये जो अमरनाथ थे, केदारनाथ के चौथे नंबर के भाई थे और ये शौकीन तबीयत के यानी कुछ शौक रखने वाले थे, कबूतर पालते थे, कंघा, शीशा और ब्रश। जो नए नए लड़के लोग होते हैं वो जेब में कंघा रखते हैं, फिर बार बार बाल बनाते हैं ना, उस तरीके की तबीयत के थे ये। और उसका प्रयोग किया करते थे। सिर पर अंग्रेजी फैशन के बाल रखते थे। कैसे बाल रखते थे? अंग्रेजी फैशन के बाल रखते थे। घर के बालक उनके इस रूप पर मुग्ध थे। देखो जो बच्चे होते हैं ना, उनको भी आधुनिकता की दौड़ में दौड़ना बहुत अच्छा लगता है। पुरा पुरातन चीज़ें होती है, पुरानी चीज़ें होती है, बार बार अनुशासन में रखना, बार बार डांटना बच्चों को नहीं सुहाता है। जब घर के बालक क्या देखते थे, अमरनाथ को देखते थे कि, कि हमारे जो उनके जो किसी के चाचा थे, किसी के कुछ थे, यानी जो भी अमरनाथ जिनका भी रिश्ता जो भी लगता था, वो सोचते थे देखो ये कितने अच्छे तरीके से रहते हैं। तो बालक क्या करते थे, अमरनाथ के इस रूप पर मुग्ध थे, यानी मोहित थे। मुग्ध होने का एक कारण और भी था, दफ्तर से लौटकर वह रोज उन्हें कुछ ना कुछ देते थे। यानी वे किसी ऑफिस में काम किया करते थे, दफ्तर है, ऑफिस या कार्यालय, वहाँ ये काम किया करते थे। तो दफ्तर से लौटकर वह रोज़ उन्हें कुछ ना कुछ देते थे, जैसे पिम्परमेंट की गोलियाँ इत्यादि। बच्चों को क्या चाहिए, बच्चों को टॉफ़ी चॉकलेट कुछ मिलती थी तो बच्चे बहुत खुश हुआ करते थे। लेकिन इस कारण उनके बड़े भाई उनसे अप्रसन्न थे, यानी कि नाराज़ रहा करते थे कि ये बच्चों को खुद तो बिगड़ ही रहा है, बच्चों को भी बिगाड़ रहा है। और इसी कारण एक दिन चोटी रखकर शेष बाल उन्हें कटा देने पड़े थे। यानी एक दिन उनके जो बड़े भाई केदारनाथ थे वो बहुत नाराज हुए और उन्होंने उनके सारे बाल कटवा दिए और अमरनाथ जी के सिर पे अब एक केवल चोटी रह गई थी।
पढ़ने में उनकी रुचि कम नहीं थी। बंकिम चंद के बंग दर्शन का प्रवेश उन्हीं के द्वारा गांगुली परिवार में हो सका था। किनके? अमरनाथ। जो अमरनाथ थे वो मतलब शौकीन तो थे ही, साथ ही वो पढ़ने पढ़ने में भी उनकी बहुत अच्छी रुचि थी। बंकिम चंद उन दिनों के बहुत बड़े अच्छे साहित्यकार थे। उनका जो उनका जो साहित्य बंग दर्शन था वो उसी का प्रवेश गांगुली परिवार में अमरनाथ के द्वारा ही हुआ, जो कि केदारनाथ के चौथे नंबर के भाई थे। यह बंग दर्शन बंगला साहित्य में नवयुग का सूचक था। उन दिनों बंकिम चंद जी ने बंगला भाषा में बंग दर्शन लिखा, तो ये नव नवयुग का एक नव साहित्य था। गांगुली लोगों के हाली शहर से बंकिम चंद का काठलपाड़ा दूर नहीं था। हाली मतलब वर्तमान का जो शहर था गांगुली लोगों का, जहाँ वो भागलपुर जहाँ रह रहे थे, वहाँ से बंकिम चंद का गाँव काठलपाड़ा ज़्यादा दूर नहीं था, यानी पास की पास में था भागलपुर और काठलपाड़ा। तो जो गांगुली परिवार के लोग थे ये क्या करते थे, उसके काठलपाड़ा के लोगों को मतलब जैसे बंकिम चंद जी को पसंद नहीं किया करते थे। उस गांव की एक लड़की यानी काठलपाड़ा गांव की एक लड़की उनके परिवार में वधू बनकर आई थी। वधू का मतलब बहू बनकर के आई थी काठलपाड़ा गांव के, जहाँ के बंकिम चंद चटर्जी थे, उसी गांव की एक बहू, एक लड़की उनके घर में बहू बनकर आई थी। लेकिन घर का जोगी जोगना आन गांव का सिद्ध। बच्चों एक कहावत है, घर का जोगी जोगना आन गांव का सिद्ध। इसका मतलब होता है व्यक्ति का अपने घर या गांव में सम्मान नहीं होता, बल्कि बाहर वाले का सम्मान होता है। मतलब यदि कोई व्यक्ति बहुत अच्छा है, बहुत बड़ा है, तो उसका अपने घर और अपने गांव में इतना सम्मान नहीं होगा जितना बाहर होगा। उसी प्रकार बंकिम चंद्र चटर्जी जो कि काठलवाड़ा के थे, पास के ही गांव के थे, गांगुली परिवार के लोग उनको पसंद नहीं किया करते थे। घर का जोगी जोगना आन गांव का सिद्ध, जबकि बंकिम चंद्र चटर्जी की जो जितने भी बांग्ला साहित्य है उनकी बाहर बहुत महिमा थी। बंकिम चंद जी को यहाँ तनिक भी प्रतिष्ठा नहीं थी। तनिक मतलब जरा सी भी, तनिक का मतलब जरा सी भी प्रतिष्ठा नहीं मिलती, क्योंकि उनके वो पास के गाँव के थे। नवयुग के संदेशवाहक होने के नाते इस कट्टर परिवार में अगर थी तो थोड़ी बहुत अप्रतिष्ठा थी। संदेशवाहक का मतलब होता है बच्चों संदेश लाने और ले जाने वाला। मतलब लेखक क्या कह रहे हैं, नवयुग के संदेशवाहक होने के नाते। कौन थे नवयुग के संदेशवाहक? बंकिम चंद्र चटर्जी। यानी वो आधुनिकता की तरफ जा रहे थे, इसलिए गांगुली परिवार के लोग उन्हें पसंद नहीं करते कि उनके साहित्य जब गांगुली परिवार के बच्चे या बहुएं पढ़ती थी तो उन्हें बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था। तो नवयुग के संदेशवाहक होने के नाते इस कट्टर परिवार में, अनुशासन प्रिय गांगुली परिवार में अगर थी तो बंकिम चंद्र चटर्जी की थोड़ी बहुत अप्रतिष्ठा थी, लेकिन फिर भी अमरनाथ चोरी छिपे बंग दर्शन लाते थे। इतना सब कुछ होते हुए भी मतलब घर में डांट पड़ती थी कि तुम उस बंकिम चंद्र जी की किताबें यहाँ लाते हो, उन किताबों को ला करके यहाँ पढ़ते हो और पूरे परिवार के बच्चों को भी बिगाड़ते हो। लेकिन इतना सब कुछ होने के बाद भी अमरनाथ थे जो चोरी छुपे बंग दर्शन, जो कि बंगला भाषा में लिखा हुआ था बंकिम चंद्र चटर्जी के द्वारा, उसे लेकर के घर आती थी।
उनसे वह भुवन मोहिनी के द्वारा मोतीलाल के पास पहुंचाता था और वहां से कुसुम कामनी की बैठक में। देखो भुवन मोहिनी कौन थी? ये शरद की माँ थी। और अमरनाथ कौन थे? शरद के सबसे छोटे नाना थे। वो अपनी जो बहन थी या जो भी लगती थी, बेटी लगती थी, बहन लगती थी, जो भी लगती थी, भुवन मोहिनी के द्वारा भुवन मोहिनी के पति मोतीलाल के पास उस पुस्तक को भेजते थे और वहाँ से वह कुसुम कामनी जो कि कांठलवाड़ा परिवार की लड़की थी और वो बंकिमचंद्र चटर्जी की बंग दर्शन को पढ़ती थी, वहाँ की बैठक में वो पुस्तक पहुँचाई जाती थी। यानी सीधे सीधे जाकर के कुसुम कामनी को पुस्तक दे दे घर की बहू को, ऐसा संभव नहीं था। दुर्भाग्य से अमरनाथ बहुत दिन जी नहीं सके और बच्चों को अपार व्यथा में डुबोकर वे छोटी आयु में ही स्वर्गवासी हो गए। यानी अमरनाथ जी का जीवन बहुत लंबा नहीं चला और बच्चों को अपार व्यथा यानी अत्यधिक दुख हुआ, क्योंकि वो उनके क्या थे, मतलब कि उनके मॉडल थे। कुल मिलाकर के वो ये देखते हैं कि हम भी अमरनाथ जी की तरह ही बने। वो आधुनिक युग की तरफ अमरनाथ जी जा रहे थे, तो बच्चों को अपार व्यथा में डुबो करके, अत्यधिक दुख में छोड़ करके और छोटी आयु में ही वो मृत्यु को प्राप्त हो गए। उनकी कमी किसी सीमा तक मोतीलाल और कुसुम कामनी ने पूरी की। मतलब जो कुसुम कामनी उस घर की बहू थी और काठलवाड़ा की जो बेटी थी, उनकी कमी, यानी जो पुस्तकें वो लाते थे बच्चों को पढ़ने के लिए वो दिया करते थे, तो यह कमी किसने पूरी की? मोतीलाल जो कि शरद के पिता थे और कुसुम कामनी जो कि उस घर की बहू थी, दोनों ने पूरी की। कुसुम कामनी सबसे छोटे नाना अघोरनाथ की पत्नी थी। कुसुम कामनी कौन थी? जो सबसे छोटे नाना है अघोरनाथ, उनकी पत्नी थी। और छात्रवृत्ति परीक्षा पास करके स्वयं उन्होंने ईश्वरचंद विद्यासागर के हाथों से पारितोषिक पाया था। यानी कि जो कुसुम कामनी थी वो सबसे छोटे नाना की पत्नी थी और छात्रवृत्ति परीक्षा पास करके उन्होंने स्वयं ईश्वरचंद विद्यासागर बहुत बड़े लेखक थे और इनके हाथों से उन्होंने इनाम या पुरस्कार पाया हुआ था। जैसा कि होता आया है तब भी स्त्रियों का मुख्य कार्य था रसोई का जुगाड़ करना यानी व्यवस्था करना और घर गृहस्थी के दूसरे कार्यों को संभालना। बच्चों, बहुत प्राचीन काल में महिलाएं विदुषी हुआ करती थी और वो पुरुषों के साथ बैठ करके शास्त्रार्थ किया करती थी। लेकिन वैदिक युग, उत्तर वैदिक युग और फिर ये जो पुरातन काल है, ये धीरे धीरे आदि काल, पुरातन काल, ये चलती आई। स्त्रियों की जो दशा थी वो धीरे धीरे बिगड़ती चली गई। यहाँ भी स्त्रियों की दशा कैसी थी? कुसुम कामनी पढ़ने में बहुत होशियार थी और उसने मतलब छात्रवृत्ति की परीक्षा प्राप्त की और ईश्वरचंद विद्यासागर जैसे बहुत बड़े लेखक के हाथ से पुरस्कार पाया। लेकिन वो अपने ससुराल में आकर के क्या करती थी? जो काम स्त्रियों का मुख्य कार्य था, रसोई में व्यवस्थाएं करना और घर गृहस्थी को चलाना, यानी पढ़ने का काम उनको नहीं दिया जाता था। उससे समय बचा तो जीवन को जीवंत बनाने के लिए कलह करना या सोना, फिर जागने पर परनिंदा में रस लेना। मतलब स्त्रियों के लिए ये बताया गया है कि गृहस्थी के काम निपटा लो और उसके बाद में समय बचा तो जीवन को जीवंत बनाने के लिए यानी कुछ रुचिपूर्वक बनाने के लिए कलह करना। कलह करना मतलब क्लेश या लड़ाई झगड़ा करना।
ये स्त्रियों को एक तरीके की उपमा दी गई है कि खाली बैठे क्या करें, आजा कुछ झगड़ा कर लें। तो इस तरीके की ये बात यहाँ कही गई है कि यदि समय बचा तो जीवन को जीवंत बनाने के लिए क्लेश करना, यानी महिलाएं जो जीवन को अच्छा बनाने के लिए, रुचिपूर्वक बनाने के लिए, अपना मनोरंजन करने के लिए कलह करती थी या फिर सो लेती थी, और फिर जागने पर क्या करती थी, पर निंदा में रस लेना। पर निंदा मतलब दूसरे की बुराई करना और उसमें रुचि लेना। मतलब महिलाओं को ये कार्य सौंपे गए थे कि महिलाएं के, और, और सोच भी यही थी कि महिलाएं केवल यही कर सकती है, या तो वो रसोई का कार्य करेगी, घर गृहस्थी संभालेगी, या सो लेंगी, और या फिर क्या करेंगी, थाली बैठे आपस में झगड़ा मचाएंगी घर में, या फिर क्या करेंगी, पर निंदा में दूसरे की निंदा करेंगी, दूसरे की बुराई करेंगी और उसमें रुचि लेगी। इस तरीके के विचार वहाँ के पुरुषों के थे। लेकिन कुसुम कामनी यह सब नहीं कर पाती थी। लेकिन कुसुम कामनी जो कि अघोरनाथ की पत्नी थी, उसने यह सब काम नहीं किए। जिस दिन उनकी रोसी रसोई बनाने की बारी नहीं होती थी, यानी जिस दिन उनको खाना बनाने की उनकी उनका नंबर नहीं होता था, उस दिन उनकी बैठक में या ऊपर छत पर एक छोटी मोटी गोष्ठी होती थी, यानी पांच सात महिलाएं आकर के, अच्छी अच्छी जो पढ़ने वाली थी वो महिलाएं आकर के वहाँ बैठती थी और वहाँ चर्चा परिचर्चा किया करती थी। उसमें वे स्वयं बंग दर्शन के अतिरिक्त मृणालिनी, वीरांगना, ब्रजांगना, मेघनाथ वध और नील दर्पण पढ़कर सुनाती थी। बच्चों, साहित्य का युग था, लोग साहित्य पढ़ने के लिए आतुर रहा करते थे, उनमें चाहे महिला हो चाहे पुरुष हो। और जब वो गोष्ठी किया करती थी तो बंग दर्शन, बंकिम चटर्जी, बंकिम चंद्र चटर्जी के बंग दर्शन के अतिरिक्त मृणालिनी, वीरांगना, ब्रजांगना, मेघनाथ वध और नील दर्पण पढ़ करके वो जितनी भी महिलाएं वहां आती थी उन सबको सुनाती थी। उनका स्वर, यानी कुसुम कामनी का जो स्वर और पढ़ने की शैली इतनी मर्म स्पर्शी थी, यानी हृदय को स्पर्श करने वाली या छूने वाली थी कि सभी निस्पंद हो जाते थे, यानी शांत होकर के शांत भाव से जब वो पढ़ के सुनाती थी कुसुम कामनी, तो जितने भी लोग उस गोष्ठी में बैठे हुए थे, होते थे वो उसकी आवाज़ को सुन करके एकदम शांत हो जाते और अपने आप में एक अच्छा संतोष का अनुभव करते थे। बालक शरत आश्चर्य और आदर से भरकर सोचता कि लेखक भी कितना असाधारण व्यक्ति होता है। अब बालक शरत जब कुसुम कामनी को पढ़ते हुए देखता था या वो स्वयं पुस्तकें पढ़ता था तो वह मन में सोचता था आश्चर्य से भरकर, और लेखक के प्रति जिसने ये पुस्तक लिखी है उसके प्रति आदर से भरकर सोचता था कि लेखक भी कितना असाधारण व्यक्ति होता है, कहाँ से कल्पना लोक में विचरता है और कहाँ से कौन-कौन सी बातें ला करके वो लिख देता है। संभवतः उसके मन में तब लेखक बनने की बात नहीं उठी होगी, क्योंकि वो बालक था, वो केवल लेखकों को पढ़ता था और उनके प्रति अपने आदर के भाव रखता था, साथ ही उनकी लिखी हुई अच्छी बातों को अपने जीवन में उतारता था और सूक्ष्म से सूक्ष्म चीज़ का अध्ययन किया करता था। तब तक बालक शरद के मन में लेखक बनने की बात नहीं उठी होगी, पर उसने लेखक को मनुष्य से ऊपर अवश्य माना था। यानी शरत है जो साधारण मनुष्य से ऊपर मानता था, जो लिखने वाला व्यक्ति है, जो लेखक है, उसकी नज़र में वो साधारण मनुष्य से ऊपर व्यक्ति है। यह उसके उपार्जन करने का युग था। उपार्जन मतलब उत्पन्न करना या कमाना, मतलब उनके अच्छे अच्छे लेखकों के अच्छे अच्छे गुणों को अपने जीवन में ग्रहण करके अच्छे संस्कार कमाने का यह उसका युग था, समय था।
लेखक बनने का समय नहीं था, अभी वो छोटा था, उसका लेखक बनने का समय नहीं था, लेकिन अन्य लेखकों के जो गुण हैं, अन्य लेखकों के द्वारा जो कही गई बातें उसे अपने जीवन में उतारने का उसका समय था। इस गोष्ठी में उसने साहित्य का पहला पाठ पढ़ा था और फिर बहुत दिन बाद पढ़ी बंग दर्शन में कवि गुरु की युगांतकारी रचना आंख की किरकिरी। जो ये गोष्ठी कुसुम कामनी की थी, उस गोष्ठी में उसने साहित्य का पहला पाठ पढ़ा और फिर वह बहुत दिन बाद पढ़ी बंग दर्शन। उसने बहुत दिनों बाद बंग दर्शन पढ़ी, उसमें कवि गुरु की युगांतकारी यानी दूसरा युग लाने वाली रचना आंख की किरकिरी। मतलब लेखक शरद थे, शरद बाद में लेखक बने, लेकिन लेखक ने, इसने शरद ने अपने कुसुम कामनी का जो गोष्ठी थी उसमें भी साहित्य का पाठ पढ़ा और बहुत दिनों बाद जब उसने बंग दर्शन पढ़ी तो उसमें कवि गुरु की युगांतकारी रचना यानी दूसरा युग लाने वाली। साहित्य में क्या है, साहित्य क्रांतिकारी होते हैं, साहित्य सदैव अगले युग की, परिवर्तनशील युग की बात करते हैं। तो वो जो रचनाएं इसने पढ़ी जैसे आँख की किरकिरी पढ़कर उस किशोर को जो गहरे आनंद की अनुभूति हुई उसको न वह किसी को बता सका न जीवन भर भूल सका। यानी उसने बंग दर्शन पढ़ा और फिर उसने आंख की किरकिरी कवि गुरु की लिखी हुई जब ये रचना पढ़ी तो उसको पढ़ करके शरद के किशोर मन में जो गहरे आनंद की अनुभूति हुई यानी गहरे आनंद का जो अनुभव हुआ उसको वह किसी को भी नहीं बता सका और जीवन भर ना ही उसको भूल सका। यानी आंख की किरकिरी जो रचना थी उसको उसने अपने जीवन में उतारी, उसके बारे में उसने किसी को बताने बता नहीं सका कि मैं कितना अच्छा अनुभव कर रहा हूँ और वो ना ही उसको जीवन भर उसको भूल सका। अब तक उसका मन भूत प्रेतों की कहानियों से आतंकित रहा था। आतंकित मतलब भय से युक्त। आजकल बच्चे, जब बच्चे छोटे थे तो घर में भूत प्रेत की कहानियां सुना दिया करते थे। आज तक वो क्या केवल भूत प्रेत की कहानियां सुनता रहा और उन्हीं से ही डरता रहा। लेकिन अब इस नए जीवन दर्शन ने उसे प्रकाश सौंदर्य के एक नए जादू भरे संसार में पहुंचा दिया। ये नया जीवन दर्शन, नए नए लेखकों के नई नई रचनाएं, इन सबको पढ़ करके उसके जीवन दर्शन ने उसे प्रकाश सौंदर्य के यानी उज्जवल प्रकाश सौंदर्य के एक नए जादू भरे संसार में पहुंचा दिया, यानी कल्पना लोक में भेज दिया। जैसे पुश्किन की रचना पढ़ने के बाद तालस्ताय पुकार उठे थे, मैं पुश्किन से बहुत कुछ सीख सकता हूँ। बच्चों, पुश्किन एक बहुत बड़े लेखक रहे हैं, उनकी रचना पढ़ने के बाद में तालस्ताय नाम की व्यक्ति थे, वो ये ये भी एक महान विद्वान थे और ये पुकार उठे कि मैं पुश्किन से बहुत कुछ सीख सकता हूँ। यानी कि यहाँ कहने का मतलब है शरद के अनुसार कि जिन लेखकों से, जैसे बंकिम चंद्र चटर्जी है, इसके अलावा जितने भी अन्य बड़े-बड़े लेखक हैं, उनकी रचनाएं आधुनिक युग में पहुंचाने वाली रचनाएं थी, मन को शांत रखने वाली रचनाएं थी। तो उन रचनाओं से लेखक कहते हैं कि हम बहुत कुछ सीख सकते थे। उसी प्रकार जिस प्रकार पुश्किन की रचना पढ़ने के बाद तालस्ताय पुकार उठे थे कि मैं पुश्किन से बहुत कुछ सीख सकता हूँ।
तो देखो बच्चों, आज हमने यहाँ विष्णु प्रभाकर द्वारा लिखा हुआ आवारा मसीहा उसका कुछ भाग पढ़ा। आगे का भाग हम अगली कक्षा में पढ़ेंगे, तब तक आप इसे पढ़िए। हम इसको क्रम के अनुसार पढ़ते चले आ रहे हैं, आप पिछले भाग भी पढ़िए और उसी के साथ इसकी क्रमबद्धता बनाए रखिए और कठिन शब्दों को जानने का भी प्रयास कीजिए। आवारा मसीहा जो कहानी है, एक ही गांगुली परिवार की कहानी है। परिवार बहुत बड़ा है और उस गांगुली परिवार में जब शरत वहाँ आकर के रहता है अपने नाना मामाओं के, तो किस तरह अपना जीवन व्यतीत करता है, किस तरह शरारतें करते हुए साहित्य के क्षेत्र में आगे बढ़ता जाता है और युग संधि के इस मोड़ पर आकर के वो किस तरह आधुनिक युग की और कल्पना लोक में अन्य जितने भी रचनाकार हैं, जितने भी साहित्यकार हैं, उनको आदर भाव से देखता हुआ अपने जीवन में उन्हें उनकी रचनाओं के जो भी अच्छे क्षण हैं उनको उतारने का प्रयास करता है। तो बच्चों, आप इसे पढ़िए और पढ़कर समझने का प्रयास कीजिए। धन्यवाद।